दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए नेगा नेजिस को और बेल आइकुन को दबाब और क्रिकेट की ताज़ा खबरे पाईए सबसे पहले नमस्कार दोस्तो भारत को इंग्लेंड में जीता हुआ देखना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तो बमिंगम के मैदान पर खेले जा रहे टेस्ट सीरीज के पहले मुकाबले में टीम इंडिया को जीत के लिए मैच की चौक्ती पारी में 194 रनों की दरकार है इंग्लेंड ने अपनी दूसरी पारी में 180 रन बनाए इस दावरान टीम इंडिया की बोलिंग काफी शांदार रही अब टीम इंडिया के पास पहला टेस्ट मैट जीत करन सिर्फ सीरीज में एक से शुन्य की बर्त बनाने का मौका है बलकी बर्मिंगम में टीम के पास पहली और एतिहासिक जीत हासिल करने का मौका भी होगा बर्मिंगम के मैदान पर अगर चौक्ती पारी में टीम इंडिया के आंकडें देखें तो टीम ने दो बारिस मैदान पर चौक्ती पारी में बलेबाजी की है जिसमें से एक में टीम को हार मिली है तो एक मैच टीम के बले बाज मैच ड्रॉ कराने में कामियाब रहे हैं यहां चौक्ती पारी में भारत का सरवाधिक स्कोर 277 रन है जो की 13 जुलाई 1967 में इंग्लेंड के खिलाफ बनाया था हालांकि इस मैच में टीम को हार जिलनी पड़ी थी इसके आलावा इस मैदान पर चौक्ती पारी में टीम का दूसरा सरवाधिक स्कोर 174 पांच रहा है यह मैच इंग्लेंड के खिलाफ छेजुन उननीस साव शेयासी को खेला गया था यह मैच ड्रॉर रहा था अब इंग्लेंड के ही खिलाफ भारत के सामने चौक्ती पारी में 194 रन बनाने चुनोती है देखना होगा की बिराट कोहली और कमपनी जीत हासिल कर पाती है या नहीं वैसे आपकी इस बारे में क्या राए है क्या टीम इंडिया जीत पाएगी कमेंट कीजिए दोस्तों क्या भारत ये टेस्ट मैट जीत पाएगा या नहीं इसके बारे में आपकी क्या राए है अपने विचार कमेंट बॉक्स में दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें धन्यवाद